स्वागत है स्टूडेंट हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा नौ का विज्ञान कार्यपुस्तिका उपचारात्मक शिक्षण में से कार्यपत्रक नंबर बासठ। इससे पहले हमने कार्यपत्रक इकसठ तक अपने चैनल पर डाल दिए हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं तो अवश्य देख लें। इस कार्यपत्रक में विषय वस्तु ध्वनि, अधिगम बिंदु ध्वनि प्रदूषण एवं संदर्भ है कक्षा आठ का अध्याय तेरह। प्रश्न नंबर एक है, आपके घर में उपलब्ध कौन कौन से ध्वनि स्रोत ध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो हम अपने घर में देखते हैं बच्चों, air conditioner, mixie, television, cooler, गाड़ी आदि हमारे पास ऐसे ध्वनि स्रोत हैं जो ध्वनि उत्पन्न करते हैं। प्रश्न नंबर दो है, आपको कौन कौन से वाद्य यंत्रों की ध्वनियाँ सुनना अच्छा लगता है? तो हमें गिटार, हारमोनियम, बांसुरी आदि की ध्वनि सुनना अच्छा लगता है। प्रश्न नंबर तीन है, शोर व मधुर संगीत में क्या अंतर है? तो शोर जो हमारे आँखों, कानों को सुहाता नहीं है या सहन नहीं होता है, तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, जो संगीत प्रबल हो तथा कानों को अप्रिय लगते हैं, इसके अलावा कानों को अप्रिय लगने वाली ध्वनि को शोर कहते हैं और कानों को प्रिय व अच्छी लगने वाली ध्वनि को मधुर संगीत कहते हैं, जो कि विभिन्न वाद्य यंत्रों से निकलती है। प्रश्न नंबर चार है, शोर या तेज ध्वनि से होने वाले प्रदूषण को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका नाम है ध्वनि प्रदूषण। प्रश्न नंबर पाँच है, यदि आप लगातार तेज ध्वनि के संपर्क में रहें तो आपको कौन कौन सी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है? तो हमें लगातार तेज ध्वनि के संपर्क में रहने से अनिद्रा, अति तनाव, उच्च रक्तचाप, चिंता के अलावा स्थायी या अस्थायी रूप से सुनने की क्षमता जो हमारी है वो भी कम हो जाती है। प्रश्न नंबर छः है, आवासीय क्षेत्रों में ध्वनि प्रदूषण को कैसे नियंत्रित किया जा सकता है? तो इसका आंसर है, ध्वनि उत्पन्न करने वाले क्रियाकलापों जैसे उद्योग आवासीय क्षेत्रों से दूर संचालित करने चाहिए और अधिक पेड़ पौधे लगाकर हम ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित कर सकते हैं। इसके अलावा वाहनों तथा टेलीविज़न की ध्वनि प्रबलता कम रखकर या घरेलू उपकरण व मशीनों में ध्वनि मंदक, जिनको साइलेंसर कहते हैं, इनका उपयोग करके हम ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित कर सकते हैं। प्रश्न नंबर सात है, ध्वनि प्रदूषण से शरीर के कौन कौन से अंग प्रभावित होते हैं? तो ध्वनि प्रदूषण से मस्तिष्क तथा कान आदि अंग प्रभावित हो जाते हैं, जिससे अनिद्रा, चिंता, रक्तचाप व सुनने की क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। इस तरह से ये हमारा कार्यपत्रक नंबर बासठ कंप्लीट होता है। आगे के कार्यपत्रक देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।